आज से हम और इसी वीडियो से स्टार्ट करने वाले हैं आज नबोदय विद्धियाले समीती N.V.S. स्टाफ नर्स की जो ऑफिसियल आंसर की है 2019 का पेपर है 19 नो 2019 को पेपर हुआ था उसके बाद 2020 और 2021 में वैकेंसी नहीं आई है इसलिए पेपर अबेलेविल नहीं है 2018 में वैकेंसी आई थी उसका पेपर अल्रेडी चैनल पर अप्लोडेड है और बहुत ही जल्दी आपको मैंने जैसा कि आपसे प्रोमिस किया था कि आपको एक प्लेट्फोन दिया जाएगा तो जिसमें सभी चीज़ अमेल बिल होगी बट इवन मेरा खुद का जो कोविट रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आई मेरी पूरी फैमली पॉजिटिव हो गई थी इसके कारण काम डिलेग हो गया है हो सकता है कि एक वीक और लग जाए अभी रिकवरी चलती जारी है दीरे दीरे सभी की तो बहुत ही जल्दी आपको विदिन वन वीक का ही टाइम लगेगा क्योंकि कोसिस की जाए क्योंकि अल्मोस्ट डेटा उसमें एड है जो हो चुका है थोड़ा और बचा है तो वह भी हो जाएगा दो से चार दिन में नेक्स्ट वीक तक आपको एप प्रुवाइट करवा दी जाएगी तो जिसमें सभी पेपर आपको अवेलिवल रहेंगे तो यहां पर हम नबोदय विद्यालाई समीती का स्टाफ नर्स का पेपर देखेंगे तो एन्वीयस का मैंने आपको सभी चीज़ें एक वीडियो के बदा दी थी फॉर्म कप फिलाफोन आपका एक्जाम कब हो सकता है क्या स्लेवर्स रहेगा किस टाइप का पैटर्न होगा बट यहां पर जिन भी लोगों ने अभी तक जो फस्ट टाइम पेपर देने वाले हैं only female candidate ही apply कर सकती है इस post के लिए तो यहां पर आपको reasoning किस प्रेट होंगे आपको notification में लेगा आप वीडियोस को देख सकें तो यहां पर जो first question था पेपर हिंदी English दौनों लेंग्वेज में आता है जिस candidate ने पेपर दिया था 2019 में उसी के द्वारा दिया हुआ पेपर है उसने हो सकता English language select कियो किसी question के लिए Hindi select कियो इस टाइप से त question number first था तो वो था the value of a bike depreciates at the rate of 5% per annum if its present value is Rs.60,000 what will be the worth after 2 years तो यहां पर आपको 5% के rate से bike का जो price बताया दो साल बाद उस bike की क्या की मनत बचेगी जब 60,000 में नहीं आ रही है तो वो आपको बताना था तो answer था 4,150 तो सबसे पहले हम nursing section को check करेंगे कि आपको nursing में किस टाइ second part हम जो reasoning है जी के है जी ऐसे सभी चीज़ हम subject knowledge में किस टाइप के आपको question आ सकते हैं exam में वो यहां पर discuss करेंगे आपको nursing सब्जेक्ट से किस टाइप के question आना है वो चीज़ यहां पर रहेंगी तो जो भी लोग ना है प्लीज सब्सक्राइब करके वेल आइक और बटन को प्रेस करके रखें जिससे कभी भी यहां पर आपको वीडियो अपडेट किये जाए या फिर कोई पेपर सब्सक्राइब को सबसे बड़ा डायमीटर बताना इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इससे आपको इजी लिए दिखेगा तो यह नवुदा भी धियालाए का 2019 का पेपर है तो फिर्स्ट क्वेश्चन था है यहां पर सब्जेक्ट नॉलेज का दा लार्जस्ट डायमीट अखक्राइब कल ए सबसे बड़ा डायमीटर कौन सा होता है तो आपसर में था मेंन टॉवर्टिकल औक्सी पेटो फ्रेंटल सब्मेंट लोड़ा गुलराइब जो आपका अंसर था वो क्या तो सब्मेंटो वर्टिकल राइट आइट आंसर क्या है जो जीए द। नेक्स्ट तब कहां से आप चेक कर पाएंगे, radial pulse for 30 seconds, apical pulse for a full minute, apical pulse for 30 minutes, second, radial pulse for a full minute, तो यहां पर it is better to count the pulse rate when it is irregular, तो जब भी pulse rate क्या हो, irregular हो, उस time पर हमें कहां pulse rate चेक करनी है, apical, यदि option में carotid होटा, तो आप उसको mark कर सकते थे, यहां पर बठे, यदि irregular है already, तो आपके पास time कम है, तो आप सबसे पहले कहां से चेक करेंगे, apical pulse से, तो answer आपका क्या होगा, second, more than one minute से जादा आपको नहीं करना है, next is, which of the following nurse advice is the most important for a female patient, who take the lithium for manic episode, तो यदि female patient है, lithium ले रही है, मैंने यहां का treatment के लिए जो lithium दिये जाते हैं, lithium medicine दी जाती है, तो आप as a nurse उसको क्या advice करेंगे, option में, she can continue her exercise because lithium toxicity is very rare, she should stop walking, she will need to maintain her hydration to avoid lithium toxicity, या फिर she should stay in the sad when she walks, तो यहां पर as a nurse आप advice करेंगे, जो भी female client है, lithium ले रही है कि उसको lithium toxicity develop ना हो पाए, उसके लिए आप क्या कहेंगे, कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी body को hydrate करके रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड लीजिए, ताकि आपको lithium toxicity develop ना हो पाए, क्योंकि बहुत सारे case में, जो लोग mania के लिए lithium therapy यूज की जाती है, दी जाती है, toxicity होने के chances भी उतने ही जाता होते हैं, तो उसको maintain करने के लिए कुछ advice दी जाती है, तो according to option के उनमें से right answer क्या है, कि आप अपना hydration level maintain करके रखिए, जिससे lithium toxicity को avoid किया जा सके, नेक्स्ट कॉस्चन है यापर, the desensitization method is utilized successfully by clients experiencing phobia, the method focus on, तो जो यहाँ पर desensitization method है, यह mentally phobia के patient को treat करने के लिए यूज की जाती है, तो यहाँ पर किस चीज पर focus करेगी, assertiveness training पर, imaginary पर, modeling पर है, पर role playing पर, तो phobia में क्या होता है, जो चीज actual में है ही नहीं, उससे आपको हो सकता, डल लगने लगे, imagination जो आप feel करेंगे, तो desensitization method होती है, जिसमें आपका imagination उसको कम किया जाता है, तो यहाँ पर आपका answer भी क्या होगा, imagery, next is, a nurse can increase the comfort of a patient with appendicitis vibe, appendicitis का कोई patient है, तो उसको यह आप comfort करना चाहते हैं, उसको already pen हो रहा है, appendix inflammation infection के कारण, तो आप किस सरीके से उसको comfort level provide करवा पाएंगे, flexing the patient's right knee, turning the patient to his left side, having patient's life prone, या फिर making the patient sit upright in the chair, तो कौन सा point होगा, जिससे आप patient को comfort है, जो feel करवा सकते हैं, तो यहाँ पर आपका right answer क्या होगा, flexing the patient's right knee, कोई flex करने के लिए क्यों कहेंगे, हम क्योंकि जो pen होता है appendicitis का, वो right abdominal area में होता है, इसलिए आप patient को किस टाइप से comfort दे सकते हैं, पेसेंट का जो right knee है, गोटना है, उसको सीधा flex करके रखें, next is which numerator is used in computing the crude death rate, तो crude death rate को count करने के लिए, कौन सा numerator use किया जाएगा, mid-year population, total population of last year, number of death during the year, यह फिर number of birth during the year, तो crude death rate के लिए, कौन सा numerator use किया एक होता है, denominator दूसरा होता है numerator, तो crude death rate के लिए, जो यहाँ पर numerator use होगा, वो कौन सा होगा, वो होगा, number of death during the year, क्या होगा, crude death rate indicates the number of death, per 1000 mid-year population, तो mid-year population में, जो यहाँ पर divide किया जाता हो, क्या है, number of death per 1000, एक साल में कितनी death होई है, mid-year population में, वो यहाँ पर count की जाती है, तो answer क्या होगा, number of death during the year, next is, what is the color coding of the bag, used in hospital, to dispose of human anatomical waste, तो human anatomical waste है, उसको dispose करने के लिए, hospital में किस color का bag, यूज किया जाएगा, option में, yellow, black, red, या फिर blue, जो human anatomical waste होता है, जैसे कि placenta हो गया, blood हो गया, सभी के लिए, कौन से color का bag यूज होता है, तो वो था yellow color का, जिसमें only human anatomical waste ही, dispose किया जाएगा है, next हैं हाँ पर, pain in the lower back, and resistance to strengthen the leg, at the knee, in manangeal irritation, suggestive or positive, तो यहाँ पर जो पूरी चीज़े बताई हैं, कि lower back में पैन हो ना, जब आप अपना पैर पूरा सीधा करके, घुटने की तरफ ले जा रहे हैं, और आपको especially manangeal irritation के कारणे हो रही है, तो कौन सा साइन positive होगा, करनेंग ब्रुजिन्सकी, चौबस्टे क्याफ रेस्ट्रेक्सिस, तो करनेंग और ब्रुजिन्सकी, यह दोनों साइन ही meningitis के हैं, बटे हाँ पर, नी को जब आप अपना पैर सीधा करके, फोल्ड करेंगे, तो lower back में दर्द होगा आपको, तो यह कौन सा साइन है, तो होगा करनेंग साइन, next is, vivid dreaming occurs in which stage of sleep, तो sleep की sleeping pattern में, किस stage में vivid dreaming देखने को मिलेगा, REM stage delta, stage second NREM, फर stage first NREM, जो vivid dreaming है, किस stage में देखने को मिलेगी, sleep की, REM sleep में, कौन सी sleep में, REM sleep, REM sleep का मतलब, rapid eye movement sleep में, आपको क्या होगा, अलग-अलग type के सपने, आप से आप देखेंगे, और जो general ही, कितने time के लिए होती, starts about 90 minute after you fall asleep, जब आपको 90 minute तक सोए हुए हो जाते हैं, तब आपको vivid dreaming है, जो देखने को मिलेगा, next is, the constant presence of a disease or an infectious agent within a given geographical area, और population group is called, तो यहां पर है कि, एक कोई disease का, constant disease का present रहे न, किसी भी infectious agent के कारण, कोई एक particular geographical area में, और population में, क्या है, epidemic, pandemic, sporadic, कै फिर pandemic, तो यह question, चारों option में से, कोई शाभी option आपको exam में आ सकता है, क्योंकि यह recent में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, pandemic है, epidemic है, तो इन सभी को ले के question आपको exam में आ सकते हैं, जो यहां पर answer है कि, constantly present है किसी particular geographical area में, तो क्या है, endemic, worldwide पूछते तो क्या होती, pandemic, next is, the period from disease initiation to disease detection is called, तो ऐसा time period आपको बताना है, कि disease start होने से लेके disease का diagnose और detect होने तक का duration क्या कहलाएगा, latent period, median incubation period, incubation period और communicable period, तो ऐसा time period जब disease initiate हुई है, start होने से लेके detect होने तक का duration होके, latent period of disease, next is, hemophilia B is the deficiency of, तो hemophilia B किस type की deficiency है, factor 7 की, factor 11 की, factor 9 की, या फ़े factor 10 की, तो A 10 9 की जो deficiency है, वो क्या है hemophilia B, hemophilia B में जो clotting factor होते हैं, उसकी deficiency होती है, कमी होती है, तो यहाँ पर वही है कि, hemophilia में जो deficiency की factor की है, factor 9 की, तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा, factor 9, दो type की hemophilia होते हैं, A and B, जनरली factor A है, जो hemophilia A है, जो की factor 8 के कारण होता है, और 85% hemophilia है, जो type A होता है, मतलब की factor 8 की कमी के कारण होता है, यह exam में आता है, आपको तो याद रखना है, हैं कि सबसे जादा जो hemophilia होता है, होता है factor 8 के कारण, बट यहाँ पर दोनों टाइप की बात की जाएं, जो clotting factor है, factor 9 और 8, दोनों की कमी के कारण होता है, deficiency के कारण होता है, यहाँ पर आपका answer क्या होगा, factor 9, next is the most commonly used method to prevent the transmission of microorganism from one person to another in hospital setting is, तो hospital setting में एक person से दूसरे person में हमें किसी microorganism को transmit होने से रोखना है, तो कौन सी method है, जो best होगी, filtering air in hospital, disinfecting instrument and special solution, changing the bed linen daily, या फिर washing hands slowly and frequently before after checking the patient, तो यहाँ पर cross contamination और हमें microorganism कोई एक person से दूसरे में जाने से रोखना है, hospital settings में, तो best option क्या होगा है, होगा है, hand hygiene or hand washing, तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा, washing hands slowly and frequently before after checking the patient, next है है यहाँ पर, patient complaints of pain and has redness with swelling at the site of IV site, what should a nurse do first? तो यह कोई patient complain कर रहा है, जहाँ पर भी उसको IV catheter लगाया गया है, कि यहाँ उसको pan हो रहा है, redness हो रही है, swelling हो रही है, तो यहाँ अनर्स क्या करेंगे आप, continue the infusion, apply warm moist pack to the red end area, stop IV infusion, remove IV cannula, फिर change IV tubing and the solution, तो पेसेंट को वहाँ पर redness हो रहा है, sore swelling हो रही ही थे, क्या सब हो रहे हो रहे है, phlevitis, तो यहाँ से केस में आपको क्या करना है, IV infusion को remove करना है, stop करना है, और IV cannula को remove करना है, next is, the flight of idea refers to which of the following, तो flight of idea है, जो किस टाइप का होगा, pattern of rapid transition from topic to topic, use of framing words, repetition of word here, new word invented by a patient, तो flight of idea, नतलब आप एक word से किसी दूसरे word पर पहुद जाते हैं, बहुत ही fast तरीके से, किसी ज़ा topic ही बदल दी है आपने, तो क्या होगा, flight of idea, next is, the commonest presentation of vesicular moles, तो vesicular moles हैं, सबसे ज़्यादा किस टाइप के होगा है, vaginal bleeding, abdominal pain, expulsion of grapp-like vesicles from vaginal, फर vomiting, तो vesicular moles का commonest presentation क्या है, vaginal bleeding, next है हैं पर, an infection in a patient with compromised defenses, by an agent of low virulence, that would not produce infection in a normal patient is known as, तो इस एक इस टाइप के infection है, जो की already agent की जो क्या है, defense mechanism already compromise हो चुकी है, मतलब उसको इस चीज की आदत पढ़ चुकी है, low virulence का मतलब है, यहाँ पर कि जो pathogen उसकी छमता ही नहीं है, उतनी ज़्यादा कि उसको harm कर सके, that would not produce infection in a normal patient is known as, और इस टाइप का, किसी और person में infection create नहीं कर पाएगा, तो यह किस टाइप का infection हो गया, subclinical, nozocomial, opportunistic या फिर, atrogenic infection, तो यहाँ पर जो infection की type दिये हुए है, वो है, कि किस type का infection हो गये, तो जो nozocomial है, वो hospital से आपको मिलेगा, जिसको hospital acquired infection भी कहा जाता है, opportunistic infection इसलिए कहा जाए, क्योंकि किसी particular person की body already immunosuppressed, उसको deficiencies, यह disease है, तो उसको और कोई other disease होने के chances जाता होगे, तो क्या हो जाएगी, हो जाएगी opportunity के कारणे disease होई है, और जो atrogenic infection है, तो atrogenic infection, generally doctors के थो, patient को होगा, या फिर, जो hospital setting है, वहाँ से होगा आपको, तो किसमें आ जाएगा, एट्रोजेनिक infection में, medical surgical management के थो होगा, infection तो यह क्या है, एट्रोजेनिक infection, hospital acquired और नौजो कोमिल, जो की hospital से होगा आपको, opportunistic infection का मतलब है, कि कोई भी pathogenic organism, उस person, उसी person को affect करेगा, जिसकी body, already क्या है, बहुत जाद हैं, तो immunity suppressed disease हैं, उसके लिए फिर कुछ other problem है, तो हो क्या हो जाएगा, abortionistic infection, next is, in mild hyposuremia, the temperature ranges, तो hyposuremia में, temperature की range क्या होगी, 36.5 to 36 degree Celsius, less than 32 degree Celsius, less than 36.5 to 37, less than 36 to 32 centigrade, तो temperature होगा, hyposuremia के patient कितना होगा, less than 36.5 to 36 degree Celsius, next is, in which year was India declared a smallpox free country, by International Commission for Assessment of Smallpox Redication, तो भारत को smallpox free cup declare किया गया था, 1977 में, कब 1977 में, next है यहाँ पर, the four hallmark signs of tumor lysis syndrome are, hyperurecemia, hyperkalemia, hyperphosphatemia, and, tumor lysis syndrome के, four hallmark signs है, जिन में से क्या है, hyperurecemia, hyperkalemia, hyperphosphatemia, और जो fourth sign क्या है, वो क्या है, hypocalcemia, calcium की कमी होना, तो यहाँ पर answer क्या होगा, आपका hypocalcemia, next is, which of the following terms refers to the accent, to which the result of the study, can generalize to the large population, तो कौन सी जो validity है, population को लेके, हाँ पर large population के लिए, use की जाएगी, internal, external, content, याप predictive validity, तो larger population के लेवल पर पूँचा है, तो क्या है, external validity, next है यहाँ पर, following electroconversion therapy, the patient should be carefully observed for, जिसको भी ECT दी जा रही है, तो आप किस चीज के लिए, सबसे ज़्यादा observe करेंगे, seizures के लिए, nausea, vomiting के लिए, dizziness के लिए, या पर respiratory difficulties के लिए, तो जो ECT दी जाती है, जब परसन को, तो उसमें जो oral secretion है, म्यूकोस से ज़्यादा secret होता है, तो उसको aspirate ना कर पाए, patient इसलिए, उसको हम कुछ medicines भी देते हैं, बट क्या चीज हमें सबसे ज़्यादा observe करनी हों, respiratory difficulties, तो यहाँ पर आपका answer क्या हो, fourth respiratory difficulties, next यहाँ पर, in which year was the pulse poli immunization program, तो pulse poli immunization program कब लॉंच हुआ था वारत में 1995 में 1995 में 1995 में नेक्स्ट है यहाँ पर the site of growth in the length of a long bone is long bone की जो site जहाँ पर growth होती है वो क्या कहला है डाइफाइस स्पार्ट, periosteum, epiphyseal plate है फर bone marrow, site of growth in the length of a long bone, long bone में जो growth होती है वो क्या, epiphyseal plate, next is which artery supply oxygenated blood to the stomach, तो stomach के लिए कौन सी artery है जो oxygenated blood की supply करती है, carotid, cephalic, gastric, यह पर ciliac, तो जो artery है इस्टमक तक only oxygenated blood supply करती है, तो क्या है ciliac artery, next is last product of the process of blood coagulation is, तो blood coagulation का सबसे last product कौन सा है, thromboplastin, fibrin, thrombin, यह पर prothrombin, तो यहाँ पर जो आपका answer होगा, वो क्या होगा blood clotting का, last step, जो पूरी process होती है step by step, तो last product क्या बनता है, fibrin, बनता है blood coagulation process का, वो क्या होता है, fibrin, जो blood clotting के factor हैं, पूरे वो आपको exam में आ सकते हैं, इसलिए आप पूरे factor है, जो नाम बाइस याद रखें, और कौन सा किस step तक जाता है, क्योंकि आपको exam में आता है, external और intrinsic और extrinsic, दौनों टाइप के path पे भी आपको याद रखना है, तो total कितने factor होते हैं, total 13 होते हैं, जैसे आपने cranial nerve याद रखना है, वैसे ही blood coagulation, जो process के factor, blood clotting factor, वो भी याद रखना है, fibronogen, prothrombin, tissue prothromboplastin, calcium iron, levile factor, stavile factor, anti-hemophilic factor, anti-hemophilic factor क्यों कहा जाता है, factor 8 को क्यों किसी के कार्ण hemophilia होता है, 9 नमबर का है Christmas factor, 10 नमबर का है PTA, 12 नमबर का है Hagman, और last है fibrin stabilizing factor, तो यह आपको exam में आ सकते हैं, पूरे factor, तो आपको इन factors के नाम याद रखने हो, last product आपको यदि पूछा जाता है, तो क्या है, वो fibrin, next is, a 40 year old client is admitted with the diagnosis of delusion of grandeur, which of the following options support this diagnosis, तो delusion of grandeur आपको पता होना चाहिए, कि इसमें क्या होगा, option में delusion for being responsible for evil world, delusion of being highly famous and important, delusion of being connected to client and related to oneself, delusion of being killed, delusion of persecution नहीं दी आता है, तो fourth number का option होगा आपको, delusion of grandeur का मतलब है, कि person अपने आपको बहुत जादा famous और importance है, जो देने लगता है, उसको लगता है कि उसके अंदर कोई super natural power है, जो सब काम कर रहा है, तो हैं पर answer क्या होगा, आपको delusion of being highly famous and important, हो सकता है कि आपको मेरी boys है, जो उतनी proper तरीके से, सही से नहीं आपा रही हो, क्योंकि गला भी भी थोड़ा सा खराब है, बट जैसे जैसे ठीक होते जाएगा, तो boys भी ठीक होती जाएगा, नेक्स्ट कॉस्चन है आपर, कुबलर रॉस, 5 successive stage of death and dying, कुबलर रॉस की simple सा कॉस्चन है, तो 5 stage हैं वो कौन सी है, grieving process की, तो वो denial, anger, bargaining, depression and acceptance, फर्स्ट आती हैं आपको यह दी तो denial है, second stage पूँछते हैं तो anger, third is bargaining, fourth depression, last one क्या, acceptance, person अपने आफ यूश चीज को accept कर लेगा, तो यहाँ पर successive stage पूँछी हैं, तो क्या है, denial, anger, DA, B, D, C, A, इस ताइप से याद रख सकते हैं, DA, B, D, A, next यहाँ पर the most common cause of acute bacterial meningitis in the age group of 6 months to 5 years, which has been virtually eradicated by the effective vaccine is, तो यहाँ पर bacterial meningitis के, acute bacterial meningitis के, जो 6 महीने से लेके 5 साल तक की age group के बच्चम होने का कारण बनता है, जनरली उसको एक vaccination के थो भी eradicate किया जा सकता है, तो कौन सा bacteria होगा, option में, Cryptococcus neoformans, Hemophilus influenzae type B, Streptococcal pneumonia meningitis, या फिर निसीरिया meningitis, तो जो answer होगा आपका, वो क्या होगा, होगा Hemophilus influenzae type B, क्योंकि यहाँ पर यह भी काया है, कि effective vaccine के थरों इसको, जो treat कर सकते हैं, virtually eradicate कर सकते हैं, बट यहाँ पर कारण बन सकता है, तो क्या है Hemophilus influenzae type B, next यहाँ पर, a thin transparent mucous membrane, that covers the inner surface of the eyelids, and that interior surface of the eyes, कौन सा part है, thin है, transparent mucous membrane का बना हुआ है, eyelid को cover करके रखता है, anterior और, जो inner surface है, उसके लिए तो क्या है, next is, isolation of a child with measles, belongs to which level of prevention, यदि हमने किसी बच्चे को isolate कर दिया, measles है, उसको तो किस टाइप के prevention में है, intermediate, primary, secondary, या भी टरॉस्ट्री, तो यहाँ आईगा primary में, क्योंकि हम उस बच्चे को क्या कर रहा है, हमने isolate किया हुआ है, ताकि दूसरों को, ना measles की situation दे सके, यहाँ पर आपका अंसर गया हुआ का, primary level of prevention, next है, बहुत easy question, coplic spots, coplic spots is associated with the diagnosis of which of the following disease, coplic spots किस disease में देखने को मिलते हैं, तो यह देखने को मिलते हैं, measles में, next is, a patient addicted to the drug says, everyone I know is using cocaine, which, why student type, this is an example of, तो एक patient है, drug लेता है, वो addictive है, कहता है कि सभी लोग cocaine लेते हैं, तो मैं क्यों नहीं ले सकता, तो यह किस टाइप है, projection है, renewal है, intellectualization है, फर regression है, तो इसमें उसने अपनी गलती ना मान के, किसी दूसरे को यह चीज कह दी, तो यह क्या हो गया, projection, next is, the right common carotid artery arises from, the right common carotid artery, यह कहां से originate होती है, तो यह होती है, brachiocephalic artery से, इस type के question, जिसमें आपको option, बताने की वजाय, सीधा answer दिया जाना चाहिए, तो यह सीधा answer आपको देते जा रही हूँ, क्योंकि इन में आपको सीधा याद रखना है, right common carotid artery कहां से निकलती है, brachiocephalic artery से, next है हैं आपर, the collection of the lymphatic fluid in the pleural space, due to the leak in the thoracic, due to, sorry, thoracic duct is known as, lymphatic fluid का pleural space में collect होना, क्योंकि यह thoracic duct से leak हुआ है, तो क्या कहलाएगा, option में काईलो थॉरेक्स, pleurodesis, heemothorax, या लिम्फो थॉरेक्स, lymphatic fluid यादी pleural space में पहुँच रहा है, किसके कारणियों की thoracic duct के यह से लीकेज है, तो क्या कहलाएगा, काईलो थॉरेक्स, next is, which of the following response are not forbidden during the chemotherapy communication, sorry, therapeutic communication की टाइम पर हमां क्या response है, जो नहीं भूलना है, asking close-ended question, giving the advice, reflecting and clarifying, या फिर arguing and judgmental response, तो जो चीज़ें forgiveness लाइक नहीं है, वो कह हैं, reflecting and clarifying, जो भी चीज़ें हैं, उनको clear करना है, next is, in born error of metabolic death, cause the premature destruction of RBC, premature destruction of RBC, किस के कारण होगा, किस चीज़ें की एरर के कारण होगा, G6PD, hemocytone urea, phenylketo urea, फिर celiac disease, तो RBC का जो premature destruction होगा, वो किस के कारण होगा, G6PD के कारण, next है, यहां पर दा, auscultatory area in the left, mid-clavicular line, at the level of 5th intracostal space, the area is, तो कौन सा area है, जहां पर 5th intracostal space रहेगा, mid-clavicular line के पास में, tricuspid, aortic, pulmonic, या फिर mitral, तो कौन सा wall होगा है, हां पर होगा, mitral area, next is, dyslexia refers to the, dyslexia का मतलब क्या है, learning disability, behavioral disability, motor disability, or psychological disability, dyslexia का मतलब होता, learning disability, सीखने के में, कुछ कमी होना, next is, a patient is admitted, with borderline personality disorder, milieu therapy is planned for the patient, the nurse is aware, that focus of this therapy, इस तो आपको पता होना चाहिए, कि milieu therapy, हमने cognitive therapy के, टाइप पड़े हैं, अलग-अलग, वो ही therapy में से, आपको exam में दी question आता है, तो सभी therapy's पता होना चाहिए, तो milieu therapy में क्या किया जाता है, manipulate the environment, to bring about positive changes in the baby, milieu therapy यह दी दी जारी है, personality disorder के patient में, तो उसके आसपास का, क्या बातावराण, उसको manipulate करने की, कोसिस की जाएगी, उसको इस तरीके से, present किया जाएगा, कि अभी यह सब नहीं है, और उसको positive रहें चीज़ें, वही चीज़ें मिलियो थेरपी में चैन्ज की जाएगी, तो क्या होगी, manipulate the environment, to bring about positive changes in the behavior, next is, which option describes the orthopnea, तो orthopnea में कौन सा option सहीव होगा, ability to breathe only in upright sitting और standing position, difficulty in breathing, rhythm in vaccine, waning or respiration, slow breathing, तो orthopnea में क्या होता है, जब आप बैठे हो, तो अचानक से यदि आप रेट जाते हैं, तब आपको सांस लेने में दिक्कत होगी, ना कि upright sitting position और standing position में breathing problem होगी, तो answer क्या होगा आपका, ability to breathe only in upright sitting और standing position, next is which of the following is the gold standard for diagnosis of TB, तो tumor clauses diagnose करने के लिए, गोल्ड स्टेंडर्ड टेस्ट कौन जा है, chest x-ray, blood culture, mountax test, mycobacterium, sputum culture, तो best or gold standard क्या होगा है, आपर mycobacterium जिसके गारण tumor clauses की situation डेवलप होती है, तो उसी का sputum culture है, जो gold standard test माना जाएगा, next is, a terminally ill patient usually does not experience which of the following feeling during the anger stage, जो patient terminally ill है, उसमें कौन सी चीज़े हैं, जो anger की stage में, गुस्वें की stage में नहीं develop होँगी, numbness, resentment, envy या phrase, तो इस टाइप के patient में numbness हैं जो feel नहीं होगी, anger stage में, next is, in the tuberclean test, the area of inturation is measured after, तो tuberclean amount x test वे एरिया कितने, जब PPT inside कर दिया जाता है, तो protein derivatives inside किया जाते हैं, उनके बाद कितने time तक बेट किया जाता है, 48 से 22 घंडे तक, next है यहाँ पर, mycobacterium tuberculosis seizure, तो mycobacterium tuberculosis किस टाइप का वेक्टिरिया है, gram positive, non-mortile and acid fast vaceli, कैसा, gram positive, non-mortile और acid fast vaceli, next is the collapse of the alveoli is prevented by, तो alveoli collapse कब होती है, atalaxis की situation में, जब collapse होना start हो जाती है, तो उसको कैसे prevent कर सकते हैं, surfactant के द्वारा, next is a study of experiences called, तो experience की study को क्या कहा जाता है, action research, ethnography, phenomenology, या फिर डाउंडिट थेओरी, कौन सा term में उस किया जाता है, phenomenology, next यहाँ पर, in a 100 ml of human milk, how much protein is present, 100 ml human milk में, breast milk में कितना protein होगा, तो होगा 1.2 gram protein, next is which of the following organism, is responsible for development of rheumatic fever, rheumatic fever के development में, कौन सा organism responsible होता है, तो तो तक group A, beta hemolytic streptopocus, कौन सा group A, beta hemolytic streptopocus, rheumatic fever के लिए, responsible माना जाता है, next है हाँ पर, a process that renders data into numbers, that in turn can be entered into a database, is called, तो यसी process जिसमें data को numbering में प्रिजेंट किया जाता है, क्या है, editing है, transcribing है, matrixing है, अपर coding है, तो यह क्या है coding, next question है, आपर the immunity transferred by maternal antibodies across the placenta is called, तो antibodies are maternal antibodies, placenta के थोफ बच्चे में transfer होती है, तो यह किस टाइब की immunity कहलाएगी, active, hard, humoral, एपर passive, तो यह कहलाएगी passive immunity, तो total जो question आते हैं, वो 70% question बनते हैं, non nursing subject से, तो यहाँ पर वही हम discuss कर रहे हैं, next question है, आपर therapeutic intervention, that involves thinking about or relating past experiencing, helping patient to acquire a sense of integrity, enhance self-esteem and stimulate thinking about oneself is called, तो किस टाइब का therapeutic intervention होगा, जिसमें person अपना past के साथ, उभरने के साथ साथ, जिसकी integrity है, उसकी खुद की self-esteem है, उसको भी improve करेगा, अपने सोचने की छमताओं को बढ़ाएगा, तो यह क्या कहलाएगा, self-exploration, pro-cretination, supportive confrontation, यह फिर reminence, ते कहलाएगा, reminence, नेक्स यहाँ पर, the four cardinal sign of inflammation, तो inflammation के जो four cardinal sign है, पैन, heat, redness and swelling, क्या है, पैन, heat, redness and swelling, नेक्स यहाँ आपर, the sampling analysis that involves a random start, and then proceed with every key elements, from the onwards is called, तो किस type की sampling है, यहाँ पर, तो option में है, systematic random, stratified, simple random, यहाँ पर, sample analysis की process पूँछी है, जो की, randomly start होते होते, धीरे धीरे, जो चीज़ें कठेन है, वहाँ तक जाएगी, तो क्या कहलाएगी, systematic random sampling, next is, which of the following is, earliest sign of Ricketts, तो Ricketts का earliest sign, पूछा है, option में, Ricketts, Rosary, Cranioteps, Harrison Grove, यहाँ पर, Bollex, Ricketts का ही sign, Bollex, बट यहाँ पर, जो earliest sign, पूछा होगा है, Cranioteps, next is, which objective are defined, for example, in project management, employee perform, management, in personal development, as per the acronym, smart, smart का perform, बताना है, जो की, project management technique, में, यूज होता है, तो answer है, यहाँ पर, specific, measurable, achievable, realistic, and timely, यह सभी क्या है, जो, employee performance, management and personal development, के लिए, के एक एक्रोनाइम, यूज किया गया, उसका full form है, smart का, कि इस्पैस्पिक होना चाहिए, measurable होना चाहिए, achievable होना चाहिए, realistic होना चाहिए, timely होना चाहिए, next is, excessive hemolysis में, result in the accumulation of which substance, in the body, तो जब excessive hemolysis की, hemolysis की process होगी, तो RVC का destruction भी बहुत ज़्यादा होगा, कौन सा substance बहुत जाना बनेगा, बोडी में तो होगा, blee rubin, next is, the muscles that cover the shoulder and back of the neck, तो कौन सी muscles हैं, जो shoulder और back part को cover करती हैं, neck की तो बहुत, propageous muscles, next is, the ideal storage temperature for polio vaccine, तो polio vaccine हमेशा, minus 20 degree Celsius पर store करके रखी जाती हैं, last question है, accidental hemorrhage is also known as, तो accidental hemorrhage को और क्या का आ जाता है, बासा प्रीविया, प्लेसेंटा प्रीविया, abletya placenta है, फिर circumvalent placenta, तो क्या कहला था, abletya placenta, तो यह nursing subject के total 60 question थे, अब जो remaining question बजते हैं, हम उनको देखते हैं, कि आपको किस type के question है, जो exam में आ सकते हैं, क्योंकि nursing, non-nursing, दौनों subject से आपको question आने वाले हैं, non-nursing से जो आपको question आएंगे, जिसमें आपके लिए, only मैं बतावस दोंगी, कि reasoning आपको इस type से आएगी, बट आपको reasoning के question change हो सकते हैं, जो nursing के उनमें format अलग हो सकता है, बट आपको question भी थोड़े बहुत change करके दिये जा सकते हैं, बट आपके लिए paper बहुत ही अच्छा आएगा, upcoming time में भी paper अच्छा आएगा, form fill up हो रहा है, जिनोंने अभी तक form नहीं मारे हैं, क्योंकि 40% जो आपका non nursing subject से आना है, वाँ की 60% जो nursing से आना है, general awareness में आपको यहाँ पर first question आया था, who among the following received the 2019 UNESCO, Gullirmo Cano World Press Freedom Prize, तो 2019 का पूंचा था हो सकता, तो इस साल 2021 का पूंच लें, कि जो prize हैं, यहाँ पर Cano World Press Freedom Prize किसको मिला, 2019 में किसको मिला था, क्या, सोई, ओ, एंड, लाव, मॉमे, सोरी, वा, लॉने, ब्यामार के लिए मिला था है, next हैं आपर, what does the part of XX of Indian Constitution, तो Indian Constitution में XX का मतलब क्या है, Parliament, amendment of the Constitution, emergency provision for official language ते क्या, amendment of the Constitution, next हैं आपर, which national park forms part of निलगीरी वाइसपियर रिजर्ब, किस पार्क से निलगीरी वाइसपियर रिजर्ब बना है, पार्ट है, बांदी को टाइगर रिजर्ब एंड, नैस्नल पार्क, next है भारत के जलवायू, बेद देता सुचकांक में, किसको 0.42 के स्कोर के साथ अफेट शाकरत कम बेद दे पाया गया है, तो यह चीज़ें आप याद रखें, आपर 2018 की है, एक्जाम में आपको 2020-2022 तक की आ सकती है, तो यह सिक्किम, next है आपर, which country awarded its highest civilian honor to the ex-isro chairman A.S. Kiran Kumar, तो किसके लिए highest civilian honor prize मिला था, जो की ex-isro chairman रहे है, A.S. Kiran Kumar, तो उथे France के, next is, अपूर्वी सिंग चंदेला currently holds the number of one position in which of the following sports, तो अपूर्वी सिंग चंदेला पूछा है, यहाँ पर हो सकता आपको इस वार जो ओलंपिक हुए है, टोक्यो ओलंपिक उसमें से आ जाए, question, तो उस टाइम पर थी 10 meter air rifle shooting के लिए, यहाँ पूर्वी सिंग चंदेला है, जो first position पर थी, next EVM में अधिक्तम कितने बोट डाले जा सकते हैं, EVM मसीन होती है, voting के लिए, उसमें कितने बोट डाल सकते हैं, 2000 तर, सर्वोच नियाययला के नियायदीस को हटाना के लिए, भारत के समविदान के किस अनुछेद में प्रावधान किये गए हैं, प्रावधान दिये गए हैं तो वह अनुछेद नमबर 124 नेक्स्ट है आपर एन 18-year-old girl named Bandana from Nepal set the Guinness world record for longest dancing by dancing continuously form तो बंदना है जो नेपाल की उनके लिए गनीज बल्ड पुफ में उनका नाम record किया गया था जिन्होंने कितने 26 घंटे तक continuously dance किया था बिना थके बिना रुके नेक्स्ट आपर मई जुलाई 2019 में ICC Cricket World Cup का आज़न कहां किया गया था तो 2019 का पूंचा है हो सकता विश्वार 2021 का पूंचे तो हो था उननीस में England और Wales में Next, who among the falling west state with the responsibility of conducting monetary policy in India तो monetary policy को कौन contact करता है भारत में Reserve Bank of India Next, when is the world heritage day observed तो हम हर साल world heritage day का मनाते हैं अप्रेल 18 को Next, निमलिकित में से किस देश की मुद्रा बीर है तो option में था किर्जिगिस्तान, इथोपिया, मिस्त्रय पर अफगानिस्तान तो यसे Indian currency क्या है यहां पर रुपीज है वैसे ही वीर कहां की मुद्रा इथी पोपिया Next, यहां पर which one of the falling states has larger population देना other state तो महराष्ट की population as compared to other state के सबसे ज़्यादा है Next, गोवा में किस बर्स में पुर्त गालियों से सुतंत्रता प्राप्त होई थी तो गोवा में सुतंत्रता प्राप्त होई थी कब 1971 फिर language competency test में से आपको question आएंगे total मिला के जो आपको question रहेंगे बहुत ही अच्छे और selected question आएंगे तो हमने nursing subject देख लिया, reasoning देख लिया, current affair देख लिया, आपको इहां पर हिंदी से भी question आएंगे total जो 40% है, वो non nursing होगा, वांकि 60% nursing subject से I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने friends की साथ इस paper को जरूर से air करें और आपको within one or two days में platform दे दिया जाएगा, क्योंकि मुझे covid हो गया था और इवन अभी भी fourth day है अभी मेरी recovery के लिए medicines चल रही है, इसलिए proper classes नहीं हो पा रही है but courses की जाएगी, बहुत जल्दी से जल्दी आपकी अलग-अलग topic wise classes start की जाएग, guys thank you for watching us, bye bye